हाय ऑल, तो आपका स्वागत करते हैं Excel World की दुनिया में। तो यहाँ पे हमारा मूल उद्देश्य सिर्फ एक्सेल सीखना है और आपको एक्सेल सिखाना है। तो हमारा कंटेंट इस तरीके से हम सीखेंगे। पहला हमारा फोकस ऑफ the day होगा, तो हम फोकस ऑफ the day लिखेंगे। उसके बाद हमारे पास हम shortcuts related to it and additional notes if any, तो कोई भी शॉर्टकट्स होगा उससे रिलेटेड तो हम सामने वाले जगह पे लिखेंगे। और हम कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ हमारे उससे रिलेटेड होगा तो हम उसको भी सामने की जगह पे लिखेंगे। तो ये हमारा पैटर्न होगा सीखने का। तो इस तरीके से हम अपने पहले हम बेसिक्स क्लियर करेंगे एक्सेल का, जो कि फॉर्मूलाज होता है, बेसिक फॉर्मूलाज होता है, जो टैब्स होते हैं, जो मेन मेन टैब्स होते हैं वो होता है। और फिर जितनी भी टैब्स के अंदर जितने भी एक्स्ट्रा फीचर्स हैं हम उसको सीखेंगे पहले कि वो उस फीचर्स में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है और क्या-क्या आजकल डे टू डे लाइफ में यूज़ होता है, हम वो सीखेंगे। फिर हम आगे बढ़ेंगे एडवांस एक्सेल की तरफ। तो इस तरीके से हमारी जर्नी रहने वाली है। तो ये कंटेंट हम हिंदी और इंग्लिश दोनों में स्टार्ट कर रहे हैं। तो आप अगर चाहें तो इंग्लिश का प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं, अगर आपको हिंदी में कंफर्टेबल हैं तो आप हिंदी का प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपनी एक्सेल की नॉलेज इंप्रूव कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने लिखा हुआ है FILE TAB. FILE TAB क्या होता है, तो हम पहला डेफिनेशन लिख रहे हैं FILE TAB का। File tab is the first tab in Excel file and it requires attention while learning basics of Excel. It has lots of features in it while which we will be learning it in it and its sub part one by one. तो FILE TAB पहला टैब है जो एक्सेल का पहला टैब होता है। तो ये टैब बहुत ही बेस इंपॉर्टेंट टैब है क्योंकि इसके अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जो कि एक्सेल में यूज़ किए जाते हैं और इसको हमें सबसे पहले सीखना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद ही हम आगे प्रोसीड कर सकते हैं अच्छी तरीके से। तो इसमें हम कौन-कौन से फीचर्स होते हैं हम पहले ये लिख रहे हैं। तो इसके अंदर होता है new, open, save, save as. तो ये सारी मेन मेन चीज़ें हैं और सेव और सेव एज दोनों एक अलग-अलग चीज़ें हैं मगर दोनों एक तरीके से सिमिलर हैं। तो इसलिए हम एक ही टैब में ये दोनों चीज़ें लिख रहे हैं। हम इसका डिफरेंसेस भी बताएंगे आपको कि इसका डिफरेंसेस होता क्या है, एक्चुअली किस तरीके से ये दोनों डिफरेंट हैं एक दूसरे में, बट उसके बाद भी सिमिलर हैं।
फिर उसके बाद आता है प्रिंट, फिर शेयर, फिर एक्सपोर्ट, फिर पब्लिश और फिर ऑप्शंस। सो ऑप्शंस में क्या क्या आता है? ऑप्शंस में काफ़ी चीज़ें आती हैं। ऑप्शंस में एड-इन्स होते हैं जो कि हम अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं अपने एक्सेल के काम को इजी करने के लिए। फिर एक्सेल के अंदर और ऑप्शंस होते हैं, लाइक किस तरीके से एक्सेल की फीचर्स को हम इम्प्रूव कर सकते हैं, किस तरीके से एक्सेल दिखेगा, उसका रिबन दिखेगा हमें, उसको चेंज कर सकते हैं। फिर ऑप्शंस में एक इंपॉर्टेंट टैब होता है जो कि होता है डेवलपर्स टैब, तो उसको हम कैसे ऐड कर सकते हैं ऑप्शंस के थ्रू, वो भी हम सीखेंगे। तो अब हम ये सारे के सारे जितने भी इम्पोर्टेंट फीचर्स हैं फर्स्ट FILE TAB के, उसको एक एक करके सीखेंगे कि ये होता क्या है और इसके कोई शॉर्टकट्स रिलेटेड होंगे उससे रिलेटेड, तो हम वो भी सीखेंगे। तो मैं ये पहले बताना चाहता हूँ कि जो शॉर्टकट्स होते हैं वो भी आपको साथ साथ सीखना इम्पोर्टेंट है। क्यों? क्योंकि आप जब शॉर्टकट सीखते हैं तो वो आपका टाइम सेव करता है और एक्सेल मेनली इसीलिए काम आता है टू फास्ट और काम वर्क। तो एक्सेल सीख के आप काम को अपने इजी करते हैं, जिससे कि आपका कोई दो घंटे का काम हो उसको आप आधे घंटे में निपटा सकते हैं और फिर आप अपना ब्रेक ले सकते हैं या आप उसी टाइम को कहीं और इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस वजह से एक्सेल यूज़ की जाती है। तो हम अब हम सीखेंगे न्यू टैब क्या होता है। New tab is which whenever we require a new Excel file to open, we use this tab. We go to file, then new to open a new file Excel. तो न्यू टैब किस लिए यूज़ होता है हम ये बता रहे हैं आपको। तो न्यू टैब जो होता है एक्सेल का, उसमें जब भी हमें कभी कोई नई एक्सेल फाइल ओपन करनी होती है तो न्यू टैब का इस्तेमाल किया जाता है। तो न्यू टैब कैसे जा सकते हैं हम न्यू टैब की तरफ? हमें सबसे पहले फाइल पे क्लिक करना है, फिर वहाँ पे जैसे हम फाइल पे के टैब पे क्लिक करेंगे हमारे पास ऑप्शन ओपन हो जाएगा जिसमें न्यू का भी ऑप्शन आ रहा होगा। तो आपको उस न्यू पे क्लिक करना है तो एक न्यू एक्सेल फाइल ओपन हो जाएगी आपके सामने। तो इस तरीके से न्यू टैब का इस्तेमाल किया जाता है। तो ऐसे ही काफ़ी फीचर्स हैं जो कि हम डे टू डे लाइफ में इस्तेमाल करते हैं, मगर सबसे पहले हमें ये सीखना ज़रूरी है कि एक्सेल ओपन कैसे की जाती है। तो इसलिए हम न्यू टैब सीख रहे हैं। तो हमारा यही पैटर्न है जिस तरीके से हम सिखा रहे हैं आपको। बाई एनी चांस आपको कोई इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत लगती है, आपको लगता है कि हमारे पैटर्न में सुधार हो सकता है कुछ, या आपको लगता है कि कोई नया तरीका हम ऐड ऑन कर सकते हैं जिसकी वजह से आपको हेल्पफुल होगी, तो आप उसको भी कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि हमने ये चैनल ही बनाया है आप लोगों की ग्रोथ के लिए कि आप फ्री में चीज़ें सीख सकें और बिना किसी कॉस्ट के आप चीज़ों को पढ़ सकें, सीख सकें और इसको अप्लाई कर सकें अपने ऑफिस के काम में या तो फिर अपने डे टू डे एक्टिविटीज़ में, कि जब आप, आप कोई फ़ाइल बना रहे हैं या प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं एक्सेल के, या आप मान लीजिए आप कोई दुकान पे काम करते हैं, तो आप उस दुकान में एक, एक एक्सेल के थ्रू आप काफ़ी चीज़ों को सॉर्ट कर सकते हैं, मतलब इजी वे में कैलकुलेट कर सकते हैं चीज़ें। तो इसलिए हम चाह रहे हैं कि सब लोगों को एक्सेल आए, जिस तरीके से वो एक्सेल को गांव-गांव में या हर जगह में आ, आप एक्सेल यूज़ कर सकें, क्योंकि काफ़ी लोग हैं जो शहर में भी जिनको एक्सेल की प्रॉपर नॉलेज नहीं है। तो इस वजह से हमने ये चैनल बनाया है कि एक्सेल की नॉलेज को हम जितना मैक्सिमम बांट सकें उतना अच्छा है हमारे लिए। तो आपको अगर बाई एनी चांस कोई सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है, ऐसा लगता है कि आपको समझ में नहीं आ रही चीज़ें, तो आप कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं। हम सारे कमेंट्स को एक एक करके पढ़ेंगे और उसके बाद आपका रिस्पॉन्स देंगे, उसमें जवाब देंगे कि क्या है जिसके थ्रू आपको समझ में नहीं आया और किस तरीके से आप इजीली उसको समझ सकते हैं। तो यहाँ हमने न्यू का शॉर्टकट भी लिखा है, shortcuts of new tab is control plus N. तो कंट्रोल दबा के आपको साथ में एन दबाना है, तो इससे एक नई फाइल ओपन हो जाएगी। तो इसके लिए आपको फिर फाइल पे क्लिक करके न्यू पे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप सीधा एक एक्सेल ओपन करेंगे, उसमें कंट्रोल दबा के एन दबा देंगे। तो कंट्रोल और एन एक साथ दबाने से क्या होगा, एक नई एक्सेल फाइल ओपन हो जाएगी। अब हम नेक्स्ट टैब की तरफ आते हैं जो कि है हमारा ओपन टैब। तो हम ओपन टैब का फर्स्ट पहले डेफिनेशन देखते हैं कि डेफिनेशन क्या होती है ओपन टैब की। Open tab is the tab which we use whenever we need to open a new file which is already created and saved somewhere. We will use the open the browse tab in it and select our destination and then open the file. तो ओपन टैब एक तरीके से कोई ऑलरेडी सेव्ड फाइल है, कोई ऑलरेडी सेव की हुई फाइल है कहीं किसी जगह पे, उसको ओपन करने के लिए काम आता है। तो वो मान लीजिए आपने कभी कोई एक्सेल फाइल बनाई हो और आपने उसको सेव कर दिया हो कहीं, तो आप उस फाइल को किस तरीके से आप ओपन कर सकते हैं। आप पहले फाइल पे जाएंगे, जो FILE TAB है उस पर क्लिक करेंगे, फिर आप जैसे ही क्लिक करेंगे उस पर आपके पास एक ऑप्शन आएगा ओपन टैब का। उस टैब पे आप क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे एक डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा जिसमें वो आपसे मांग रहा होगा कि आप अपनी फ़ाइल का लोकेशन बताइए। तो आपको ब्राउज़ पे क्लिक करना है अगर आपको लोकेशन पता है तो, और फिर ब्राउज़ पे क्लिक करके आपको अपना लोकेशन पे जाना है। एक एक फोल्डर में घुस के आपको अपना लोकेशन पे जाना है और फिर उसके बाद ओपन कर देना है। उस लोकेशन में जाके अपने फाइल पे क्लिक करके जो एक्सेल फाइल है जहाँ पे उसको क्लिक करके ओपन क्लिक कर देना है, तो वो एक्सेल फाइल आपके सामने ओपन हो जाएगी। अब इसी तरीके से इसके शॉर्टकट्स भी होते हैं, तो वो हम समझेंगे अभी कि किस तरीके से हम ओपन फाइल को एक शॉर्टकट के थ्रू ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम पहले लिख रहे हैं सेव और सेव एज, कि सेव और सेव एज क्या होता है और सेव और सेव एज में क्या डिफरेंस होता है, क्या अंतर है दोनों का। तो हम पहले ये जानेंगे कि दोनों होते क्या हैं। Save and save as has two different roles in Excel. Save और सेव एज का दो अलग-अलग इस्तेमाल है एक्सेल में। Save is use to save any new file which we have created recently, whereas save as is used to save any existing file in Excel in some other path. तो एक तरीके से देखा जाए तो सेव और सेव एज का क्या मेन डिफरेंस है। सेव जो है किसी नई फाइल को सेव करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसे मान लीजिए आपने कोई एक्सेल फाइल ओपन करी और वो आपने फर्स्ट टाइम ओपन करी है, फर्स्ट टाइम आप उस एक्सेल फाइल में काम कर रहे हैं, तो जब आप कोई नई फाइल ओपन करते हैं तो आपको सेव एज का ऑप्शन आपको नहीं यूज़ करना है, आपको सेव का ऑप्शन यूज़ करना है, तो वो आपके लिए काम आएगा। और जब बाई एनी चांस आपने ऑलरेडी कोई फाइल सेव कर रखी है कहीं जगह और आपको, आपको वो फाइल को सेव करना है जो कि ऑलरेडी आपने कहीं सेव कर रखी है, तो आप पहले ओपन करेंगे वो फाइल, फिर उस फाइल में क्लिक करेंगे सेव एज और फिर किसी और डेस्टिनेशन पे जाके, किसी और जगह पे जाके उसको सेव करेंगे। तो सेव एज का इस्तेमाल करना है आपको। किसी और डेस्टिनेशन में ऑलरेडी कोई एग्जिस्टिंग फाइल को अगर आप सेव कर रहे हैं तो सेव एज का काम आएगा। होपफुली आप डिफरेंस समझ गए होंगे सेव और सेव एज का। बहुत ही माइनर सा डिफरेंस है, बहुत ही छोटा सा डिफरेंस है कि सेव किसी नई एक्सेल फाइल को सेव करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और सेव एज कोई ऑलरेडी सेव्ड फाइल को किसी और डिफरेंट जगह पे सेव करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब हम यहाँ पे लिख रहे हैं सबसे पहले ओपन का शॉर्टकट क्या होता है। किसी फाइल को ऑलरेडी सेव्ड फाइल को ओपन करना है हमें तो उसका शॉर्टकट क्या होता है, तो वो है कंट्रोल प्लस ओ।
पहले हमें कंट्रोल प्रेस करके रखना है और साथ में ओ प्रेस कर दे रहे हैं, तो जिससे हमारे पास वो डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा कि जहाँ पे हमें ब्राउज़ करके हम फाइल के पाथ में जाएंगे, फाइल की जगह पे जाएंगे और फिर उसको ओपन कर सकते हैं। तो वो डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो इससे हमारा टाइम बचेगा, हमें फाइल पे क्लिक करना नहीं है, फिर ओपन पे क्लिक नहीं करना, हमें डायरेक्ट कंट्रोल प्लस ओ पे एंटर कर देना है, तो एक नया डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा सेव करने का। तो इस तरीके से हम सेव करते हैं। और सेव का शॉर्टकट क्या होता है? सेव का शॉर्टकट होता है कंट्रोल प्लस एस। तो कंट्रोल के साथ एस पे क्लिक करेंगे तो सेव का ऑप्शन स्टार्ट हो जाता है। मतलब कि कोई भी फाइल आपको शॉर्टकट में सेव करनी है तो कंट्रोल प्लस एस पे एंटर करेंगे तो वो फाइल सेव हो जाएगी। अब फोर्थ आता है हमारे पास प्रिंट का टैब। तो प्रिंट टैब में क्या इस्तेमाल होता है, अब यहाँ पे हम पहले डेफिनेशन पढ़ेंगे। Print tab is used to take the print out of any Excel which we whenever we require to document our Excel we use it, and it has print preview open option also in it, so that we can also check how our Excel file is printed. तो प्रिंट टैब एक तरीके से इस्तेमाल किया जाता है जब भी हमें कोई ऑलरेडी सेव्ड फाइल का प्रिंट आउट लेना है या उसको डॉक्यूमेंट करना है, किसी को हमें देना है वो डॉक्यूमेंट, या कहीं किसी प्रेजेंटेशन में हमें वो डॉक्यूमेंट हार्ड कॉपी में लगाना है उसका, तब हम प्रिंट का ऑप्शन यूज़ करते हैं। तो कोई भी एक्सेल फाइल को हमें प्रिंट आउट करना है तो हम प्रिंट का इस्तेमाल करते हैं। बट इसमें प्रिंट भी करते वक्त हमारे पास एक ऑप्शन होता है प्रिंट प्रीव्यू का। तो उस प्रिंट प्रीव्यू में हम जाके देख सकते हैं कि हमारा एक्सेल किस तरीके से प्रिंट आउट निकलेगा उसका। तो ये हमें हमेशा हेल्प करता है कि जिस तरीके से हम अच्छी तरीके से अपने एक्सेल फाइल का प्रिंट आउट निकाल सकें, हार्ड कॉपी निकाल सकें, या वो एक्सेल फाइल हर जगह पे सही जगह पे सही तरीके से प्रिंट आउट निकलेगा नहीं निकलेगा, इस, इसके प्रिंट प्रीव्यू के थ्रू हम उसको देख सकते हैं ईज़िली। तो ये काफ़ी हेल्पफुल होता है जब भी हम कोई डॉक्यूमेंट निकाल रहे होते हैं, क्योंकि हर एक छोटी छोटी चीज़ मायने रखती है। जब आप कोई प्रेजेंटेशन बना रहे हैं, अपने सीनियर मैनेजर्स को आप भेज रहे हैं वो प्रेजेंटेशन, तो हर एक छोटी छोटी चीज़ें मायने रखती हैं। तो इसलिए आपको प्रिंट प्रीव्यू का ऑप्शन करना, यूज़ करना है पहले, तभी कोई डॉक्यूमेंट को प्रिंट आउट निकालना है। तो उसका शॉर्टकट क्या होता है हम ये भी जानेंगे। तो प्रिंट किसी भी एक्सेल का प्रिंट आउट निकालने के लिए हम कंट्रोल प्रेस करके रखेंगे, फिर पी प्रेस कर देंगे, तो जिससे प्रिंट का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और वहाँ हम सब कुछ चेक करेंगे कि हमें किस तरीके से प्रिंट आउट निकालना है, हॉरिजॉन्टली है, वर्टिकल है हमारा डाटा या हॉरिजॉन्टल है, फिर ए फोर सीट में निकालना है, कौन सी सीट में निकालना है। तो इस तरीके से हम सारे चीज़ें चेक करेंगे और उसके बाद प्रिंट आउट का कमांड दे देंगे, जिसके थ्रू हमारा प्रिंट आउट निकल जाएगा। मगर जैसा कि हमने बोला, कोई भी डॉक्यूमेंट का प्रिंट आउट निकालने से पहले आप प्रिंट प्रीव्यू चेक करेंगे उसका कि वो किस तरीके से दिख रहा है और किस तरीके से वो प्रिंट आउट निकलेगा। तो इसलिए हमेशा प्रिंट प्रीव्यू का भी ऑप्शन चेक करना ज़रूरी है प्रिंट आउट निकालने से पहले। तो अब हमने ये प्रिंट आउट भी ऑप्शन पता कर लिया है, तो अब हम यहाँ देख सकते हैं जितने भी शॉर्टकट्स हैं उसको याद करने का एक ईजी तरीका है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कंट्रोल सब में कॉमन है, मतलब हर में कंट्रोल तो हमें प्रेस करना ही करना है। और यहाँ पे जब भी हम नई फाइल को ओपन कर रहे हैं तो वहाँ पे एन न्यू फाइल का ऑप्शन जो है, जो शॉर्टकट है वो पहले लेटर से स्टार्ट स्टार्ट हो रहा है। जैसे कि हमें कोई नई फाइल ओपन करना है तो कंट्रोल प्लस एन, फिर हमें कोई न, ओ, कोई एग्जिस्टिंग फाइल ओपन करना है तो कंट्रोल प्लस ओ। पहला लेटर हमेशा शॉर्टकट का आ रहा है जो हमें करना है। फिर सेव करना है तो कंट्रोल प्लस एस, फिर प्रिंट आउट करना है तो कंट्रोल प्लस पी। तो इस तरीके से आप ये ईजिली याद कर सकते हैं कि कंट्रोल कॉमन है और प्लस हर चीज़ का पहला लेटर है शॉर्टकट में। तो अब हम आते हैं फिफ्थ टैब की तरफ, जो है हमारा शेयर टैब। तो अभी हम उसका डेफिनेशन समझेंगे कि शेयर टैब होता क्या है। So share tab is use to share the tab to other person with different modes. We can share our file to other person either as an Excel attachment और as an as a PDF file. तो एक तरीके से शेयर टैब फाइल शेयर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है किसी डिफरेंट मोड्स के थ्रू। तो वो मोड क्या-क्या हो सकते हैं? वो मोड हो सकते हैं हम अपने अपने एक्सेल फाइल को मेल के थ्रू भेज रहे हैं या तो पीडीएफ फॉर्मेट के थ्रू कन्वर्ट करके भेज रहे हैं। तो ये अलग-अलग मोड्स होते हैं जिसके थ्रू हम अपने एक्सेल फाइल को दूसरे इंसान से शेयर कर सकते हैं इंटरनेट के थ्रू। तो दो तरीके से हम अपने फाइल को शेयर कर सकते हैं, एक हार्ड कॉपी के थ्रू जो कि हमने प्रिंट आउट के थ्रू बताया आपको, और अगर सॉफ्ट कॉपी के थ्रू करना है तो हम मेल के थ्रू कर सकते हैं, पीडीएफ के थ्रू कन्वर्ट करके कर सकते हैं। तो so always remember that before sharing the file try to save it first using save shortcut and share the updated file only. तो हमेशा याद रखिए जब भी आप कोई फाइल किसी के साथ शेयर कर रहे हैं तो आप हमेशा कंट्रोल प्लस एस हमेशा दबा दीजिए, जिससे कि आपकी फाइल जो है आपने जो बनाई है वो सेव हो जाए पहले। क्योंकि आपको हमेशा ये याद रखना है जब भी आप किसी को फाइल भेज रहे हैं तो वो हमेशा अपडेटेड फाइल भेजें, जो लेटेस्ट फाइल है वो भेजें। क्योंकि कभी कभार क्या होता है कि हम फाइल बना तो लेते हैं लेकिन हम शेयर करने से पहले सेव नहीं करते, तो वो जो लास्ट सेव्ड फाइल होती है वही जा पाती है मेल पे।
तो इसलिए बेटर है कि हमेशा सेव करते रहें चीज़ें और प्लस कभी कभार लाइट चली जाती है तो लाइट जाने की वजह से आपका जो फ़ाइल होती है, जो आपने काम किया होता है, वो सेव नहीं हो पाती। तो ये याद रखिए कि जब भी आप काम कर रहे हैं किसी फ़ाइल पे, जो आपकी आपके लिए ज़रूरी है तो आप उसको आधा आधा घंटे में सेव करते रहिए, कंट्रोल प्लस एस का इस्तेमाल करके। अब हम आते हैं सिक्स टैब में, जो कि हमारा एक्सपोर्ट टैब। तो export tab is use to export data either as a PDF और XPS document. Content can't be change only it is created as a PDF document. तो एक्सपोर्ट टैब एक तरीके से हमारे डाटा को एक्सपोर्ट करने में काम आता है। तो यहाँ पे दो तरीके से हम डाटा को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, एक्सेल फाइल को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। एक तो है हमारा पीडीएफ के थ्रू और एक होता है एक्सपीएस डॉक्यूमेंट के थ्रू। तो पीडीएफ के थ्रू अगर आप कभी भी डॉक्यूमेंट को एक्सपोर्ट करते हैं तो आप उसको एडिट नहीं कर सकते, वो किसी के लिए कोई भी उसको एडिट नहीं कर सकता, आप सिर्फ उसको देख सकते हैं। तो ये एक अच्छा माध्यम है, जब भी हम किसी को एक्सपोर्ट करके डाटा प्रोवाइड करते हैं तो बेटर है कि हम पीडीएफ में कन्वर्ट करके ही दें। तो ये एक अच्छी चीज़ है। It helps us to read and specially for the people with disability to read, it is created as an option which help them to read the document easily. तो एक तरीके से पीडीएफ टैब काफ़ी लोगों को पढ़ने में भी आसानी रहती है उसके लिए, क्योंकि वो काफ़ी क्लियर रहता है और प्लस उसमें आपका ऑप्शन, आपके पास अदर ऑप्शंस भी होते हैं डिसेबिलिटीज़ के लिए जो हेल्प करता है पढ़ने के लिए। अब यहाँ पे सेवन्थ आता है पब्लिश टैब। तो अभी हम उसका डेफिनेशन समझेंगे कि पब्लिश टैब किस लिए यूज़ होता है। Publish tab is use to create and share any rich visual reports in either Power BI और सम अदर टूल्स। तो एक तरीके से पब्लिश टैब इस्तेमाल होता है कोई भी आपका एक्सेल फाइल, आप जब भी उसमें बहुत सारे कंटेंट है, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, बहुत सारे टेबल्स हैं, तो उसको आप पब्लिश करना चाहते हैं कहीं जिससे कि आप सबको दिखे वो, तो आप पब्लिश टैब का इस्तेमाल करके आप पावर बीआई के थ्रू उसको पब्लिश कर सकते हैं। तो पब्लिश के थ्रू आप जब पावर बीआई में उसको पब्लिश करेंगे तो वो आप इजीली आप उसको एनालाइज कर सकते हैं। तो हम पावर बीआई भी समझेंगे। तो हमारा कंटेंट जो पढ़ने का यही रहेगा, पहले हम एक्सेल को बेसिक्स को कवर करेंगे, फिर एडवांस एक्सेल की तरफ चलेंगे, फिर एसक्यूएल सीखेंगे, फिर पावर बीआई सीखेंगे, फिर टैबलू सीखेंगे, फिर प्रेजेंटेशन सीखेंगे कि किस तरीके से हम प्रेजेंटेशन क्रिएट कर सकते हैं, और फिर हम सीखेंगे उन सब का एक साथ का इस्तेमाल किस तरीके से वो इस्तेमाल होता है डाटा एनालिटिक्स की तरफ, जो कि आजकल एक बहुत ही इम्पोर्टेंट करियर हो चुका है जिसमें लाखों लाखों लोग कमा रहे हैं महीने में। तो वो हम सीखेंगे। तो आप इसी तरीके से जुड़े रहिएगा हमारे साथ, हमारे करियर में हम भी अपना नॉलेज बढ़ाएंगे और आप लोगों के लिए भी नॉलेज बढ़ाएंगे।
अब हम फिर से आते हैं पब्लिश टैब की तरफ। It has two options in it, we can upload और export the file to Power BI. तो इसमें दो ऑप्शंस होते हैं हमारे पास, हम या तो अपलोड कर सकते हैं कोई भी पावर बीआई का कोई भी डाटा हम एक्सेल फाइल में अपलोड कर सकते हैं, या तो हम एक्सपोर्ट करके पावर बीआई में डाल सकते हैं। तो उसके पास दो ऑप्शंस होते हैं। अब हम आते हैं अपने लास्ट टैब की तरफ। FILE TAB का जो लास्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन टैब। तो अब हम ऑप्शन टैब समझेंगे कि ऑप्शन टैब होता क्या है। तो option tab is used and it has various tabs in it which can we change as per our needs. It has different tabs and the important tab are quick access toolbar, add-ins, formula tab and custom ribbons. तो ऑप्शन टैब बहुत ही इंपॉर्टेंट टैब है। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जो कि इस्तेमाल किए जाते हैं, और वो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फीचर्स किस लिए इंपॉर्टेंट है? वो इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स हैं जो आपको ईजिली यूज़ कर सकते हैं आप, और जो कि जिसके काफ़ी एडवांटेजेस हैं। तो वो इम्पोर्टेंट टैब्स या फीचर्स कौन-कौन से हैं? पहला है क्विक एक्सेस टूल बार, फिर है एडिन्स, थर्ड है फॉर्मूला टैब और कस्टमाइज रिबन। और इसमें एक डेवलपर्स टैब भी ऑप्शन होता है जिसके थ्रू आप उसको डेवलपर टैब्स को भी ऐड कर सकते हैं। तो क्विक एक्सेस टूल बार के अंदर ही होता है डेवलपर टैब, जिसके थ्रू आप उसमें डेवलपर टैब ऐड करके आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं कोडिंग वोडिंग के लिए। फिर एडिन्स होता है। एडिन्स काफ़ी एक्सेल या माइक्रोसॉफ्ट एडिन्स प्रोवाइड की जाती है माइक्रोसॉफ्ट के थ्रू, जो कि हमारा काम इजी करता है। फिर फॉर्मूला टैब होता है और कस्टमाइज रिबन होता है। तो फॉर्मूला टैब को किस तरीके से हम देख सकते हैं या चेंज कर सकते हैं, प्लस कस्टमाइज रिबन को किस तरीके से हम चेंज कर सकते हैं अपने एज पर आवर नीड्स, वो भी हम हमारे पास ऑप्शन होता है। With option tab we can do different changes in Excel as per the needs and can add different add-ins in Excel which will be very useful and can customize the ribbon and add new tools in Excel using Quick Access Toolbar. तो हम यहाँ पे हम वही एक वही चीज़ लिख रहे हैं कि कस, एक तरीके से ऑप्शन टैब बहुत ही यूज़फुल होता है और इसके थ्रू हम काफ़ी एड-इन्स यूज़ कर सकते हैं जो कि हमारे काम के लिए इजी रहेगा और काफ़ी फीचर्स ऐड कर सकते हैं। सो, यही है सब कुछ फीचर्स FILE TAB के बारे में जो हम इम्पोर्टेंट समझते हैं। होपफुली आपको समझ में आया होगा FILE TAB कि FILE TAB होता क्या है। और अब हम बेसिक्स से स्टार्ट कर रखे हैं तो होपफुली आपको समझ में आया होगा क्या क्या FILE टैब्स हैं।
सो थैंक्स आपको देखने के लिए। और अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा तो आप इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, लाइक करिए वीडियो, कमेंट करिए जो आपको समझ में नहीं आया, और ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you, bye.